Hello guys, आपका स्वागत है इस नए वीडियो में। और ज़्यादा टाइम हो गया मैंने कुछ वीडियो नहीं डाली, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ आपसे। और आपसे रेगुलर वीडियो आती रहेगी चैनल पे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और इस वीडियो में हम बात करेंगे मल्टीपल स्क्रीन एप्लीकेशन किस तरह से डेवलप करते हैं, यानी कि मल्टी स्क्रीन आपको चाहिए आपके एप्लीकेशन में तो किस तरह से आप उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हो। तो इसी के रिगार्डिंग ये वीडियो है, तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए। सब चीज़ें इसमें बताया हूँ मैंने कि सबसे पहले तो सिर्फ एक पेज से दूसरे पेज पे, मतलब एक एक्टिविटी से दूसरे एक्टिविटी पे किस तरह से शिफ्ट होते हैं। पेज को एक्टिविटी मतलब इसमें बोलते हैं एंड्रॉयड में। तो जिस तरह से आप गूगल पे हो तो ऊपर आपको एक ऐप्स का ऑप्शन आता है, ऊपर आप क्लिक करके जीमेल वगैरह खोलते हो तो दूसरा पेज ओपन होता है। उसी तरीके से इसमें डेवलपमेंट करेंगे हम। तो पहले तो हम सिर्फ एक बटन प्रेस करके दूसरे एक्टिविटी में जाएंगे और बाद में उस जो पेज है हमारा पहला उसमें कुछ डेटा इनपुट करेंगे और उसको बटन प्रेस करने पे हम दूसरे एक्टिविटी में शो करेंगे कि क्या हमने पिछले में डाला है। जिस तरह से आप व्हाट्सअप वगैरह पे कुछ स्टार्टिंग में नंबर डालते हो उसके बाद कंटिन्यू करते तो आपका नंबर बाद में वो सेव रहता है, तो उसी तरीके से इसमें हम करेंगे आज। तो वीडियो को पूरा देखते रहिए। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, हम फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी एक टेम्पलेट क्रिएट करके रखा है, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो इसकी वजह से। यहाँ पे मैंने नेम, ईमेल और फ़ोन के लिए यहाँ पे एक सबमिट बटन रखा है। तो पहले तो हम सिर्फ सबमिट पे क्लिक करेंगे और दूसरा पेज जो है वो एक्टिविटी ओपन हो जाएगी। तो इतना हम करेंगे। तो उसके लिए हमें एक दूसरी एक्टिविटी लेनी पड़ेगी। तो एक्टिविटी यहाँ पे आपको दिखाता हूँ मैं ट्री स्ट्रक्चर में। तो पहले तो ऐप आता है, उसके बाद जावा आता है, उसके बाद आपका पैकेज नेम जो भी आपने डाला है प्रोजेक्ट क्रिएट करने के वक्त उस पर राइट क्लिक करना होता है। उसको राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे न्यू में न्यू पे जाना है और यहाँ पे एक्टिविटी का आता है। तो एक्टिविटी में एम्प्टी एक्टिविटी लेकर दिखा रहा हूँ, यहाँ पे बहुत सारी हुई है, लेकिन आप उसका पहले देख लीजिए किस किस तरह से होता है वो आ, मतलब उसका, क्योंकि कोडिंग अलग अलग होती है, बाकी सब में पहले से कोडिंग आती है। एम्प्टी लोगे तो आ, अच्छा रहेगा आपके लिए। तो यहाँ पे मैं एम्प्टी एक्टिविटी लेता हूँ और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ डिस्प्ले एक्टिविटी, क्योंकि हम डिस्प्ले करेंगे उसमें जो पहले वाला डेटा है, तो इसको डिस्प्ले एक्टिविटी नाम दे देते हैं क्लास को। तो यहाँ पे एक्टिविटी जो है मेरी क्रिएट हो गई, यहाँ पे डिस्प्ले एक्टिविटी देख सकते हो। तो यहाँ पे हमारी बन गई ये एक्स एम एल और ये जावा फाइल। तो यहाँ पे मैं एक्स एम एल पे पहले जाता हूँ और यहाँ पे ये जो है मैं इसको रहने देता हूँ पहले, तो हम सिर्फ टेस्टिंग कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं एक टेक्स्ट व्यू लेता हूँ, यहाँ पे इसमें ऐड करता हूँ कंस्टेंट में। ड्रैग एंड ड्रॉप आप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। फिर मैं इसको सेंटर लेता हूँ, फिर सेंटर डाल दिया और यहाँ पे ये चारों पॉइंट जो है वो मैं अटैच कर देता हूँ उसको सेंटर में।
हो गया। इसको मैं कुछ एट्रीब्यूट्स भी डाल देता हूँ, जैसे कि ये टेक्स्ट व्यू है तो इसको मैं देता हूँ सेकंड एक्टिविटी, इसकी साइज़ बढ़ा देता हूँ मैं, टेक्स्ट स्टाइल भी डाल देता हूँ बोल्ड। उसके बाद ये जो मेन है, मेन एक्टिविटी, इसमें तो पहले से ये सबमिट बटन है, तो इस सबमिट बटन को हमें कोड करना है कि वो दूसरे डिस्प्ले एक्टिविटी को ओपन करे। तो हमें जाना है मेन एक्टिविटी डॉट जावा में। यहाँ पे पहले तो सबमिट बटन को डिक्लेयर कर लेना है। तो मैं लेता हूँ बटन, सबमिट बटन, और उसको नीचे इनिशियलाइज करना होता है। फिर मैंने लिया इनिशियलाइज कर दिया सबमिट बटन को। अभी उस सबमिट बटन पे हमें ऑन क्लिक चाहिए, मतलब सबमिट बटन पे आप जब क्लिक करोगे तो वो परफॉर्म होनी चाहिए एक्शन। तो उसके लिए हम लेंगे submit button dot set on click listener, और यहाँ पे लेते हैं न्यू ऑन क्लिक लिसनर। अगर आप नया एंड्रॉयड स्टूडियो यूज़ कर रहे हो तो, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो है वो ग्रे ग्रे हो जाता है, क्योंकि अभी लैम्डा जो है वो चल रहा है इसमें। तो इस पे जाना जाएंगे आप, यहाँ पे ऑल्ट एंटर प्रेस करोगे तो आपको यहाँ पे दिखाएगा रिप्लेस विथ लैम्डा। तो आप ये प्रेस कर दोगे तो आपका ये कोडिंग जो है वो एकदम सिंपल हो जाएगी। पहले की जो कोडिंग थी वो इतनी इतना बड़ा कोड रहता था एक ऑन क्लिक का, अभी जो है वो लैम्डा अगर आप यूज़ करते हो तो सिर्फ इतना सा रहता है, तो ये काफ़ी आसान पड़ता है आपके लिए। तो यहाँ पे हमें कोड करना है, तो यहाँ पे पहले तो आपको लगेगा इंटेंट। तो यहाँ पे मैं उसका मैंने नाम दे दिया इंटेंट ही नाम दिया, आप कोई भी नाम दे सकते हो। फिर फिर से इक्वल टू न्यू इंटेंट उसको इनिशियलाइज करना है, और उस ब्रैकेट में हमें पहले तो मेन एक्टिविटी देनी है कि ये हमारी करंट एक्टिविटी है, और उसके बाद हमें दूसरी एक्टिविटी जहाँ पे हमें पहुँचना है वो डालनी है यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं डिस्प्ले एक्टिविटी डॉट क्लास, तो यहाँ पे दिस इसलिए यूज़ किया क्योंकि हम करंट एक्टिविटी को दिखा रहे हैं, इसको करंट एक्टिविटी पास कर रहे हैं, और जिस पे जाना है उसके लिए हम डॉट क्लास ले रहे हैं। उसके बाद आपको लेना है यहाँ पे नीचे स्टार्ट एक्टिविटी, ये मेथड पहले पहले से ही रहती है। तो यहाँ पे आपको ये जो इंटेंट है ये आपको यहाँ पे इस ब्रैकेट में डाल देना है। अभी हमारा कोड हो गया है, मैं अभी इसको रन करता हूँ। तो अभी जो हमारी एक्टिविटी वो स्टार्ट हो गई है। यहाँ पे हमारा नेम का ऑप्शन, यहाँ पे ईमेल और यहाँ पे फ़ोन। तो यहाँ पे नीचे आपको मिलता है सबमिट। तो यहाँ पे हमने इसका कोई अभी इस्तेमाल नहीं किया है, नेम ईमेल और फ़ोन का हमने कुछ कोडिंग की नहीं है, तो डायरेक्टली हम सबमिट पे आते हैं। तो यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर दे तो यहाँ पे आप देख सकते हो सेकंड एक्टिविटी लिखा हुआ आ गया यहाँ पे। अगर आप आ, हम बैक प्रेस करेंगे तो यहाँ पे वापस से बैक आ जाएगा।
तो यहाँ पे देख सकते हो सबमिट पे क्लिक करने के बाद सेकंड एक्टिविटी। अभी हम इसको थोड़ा हाई लेवल पे ले जाते हैं, यानी कि हमने जो यहाँ पर डेटा एंटर करेंगे और वो हम उस एक्ट, दूसरे एक्टिविटी में डिस्प्ले करेंगे। तो उसके लिए कोडिंग ज़्यादा कुछ हार्ड नहीं है। यहाँ पे ये जो हमने ले ली है वो हमें सिर्फ वहाँ पे इनिशियलाइज़ करके उनसे जो हमने उसमें एंटर करेंगे वो हमें लेना है। तो यहाँ पे मैं फटाफट से वो कर देता हूँ। तो अभी जो हमने यहाँ पे इनिशियलाइज़ कर दिए, यहाँ पे नेम इनपुट, ईमेल इनपुट और फ़ोन इनपुट नाम की नाम से हमने ये वेरिएबल क्रिएट किए और उसको हमने यहाँ पे ये जो आईडी हमने यहाँ पर लिए, यहाँ पे एडिट टेक्स्ट, ईमेल एड्रेस का, पर्सन नेम वगैरह वो हमने वहाँ पर अटैच कर दिए। कनेक्शन जो है वो दोनों के बीच में कर दिया है। अभी इस कोड को हम साइड में रखते ये हमें लगेगा, लेकिन उससे पहले हमें वो जो डेटा है वो गेट करना है। तो यहाँ पे हम लेंगे स्ट्रिंग नेम, उसमें लेंगे name input dot get text. Edit text से जब आप डेटा कुछ गेट करते हो तो उसके लिए आपको लिखता है गेट टेक्स्ट और उसके बाद लगता है टू स्ट्रिंग। उसके बाद लेंगे हम ईमेल, तो उसके लिए लेंगे हम email input get text to string. Phone phone input get text to string. अभी हमें क्या करना है, ये तीनों हमने ले लिए। अभी हमें इस इंटेंट में इन तीनों को पास करना है उस एक्टिविटी में। उसके लिए लेंगे हम इंटेंट डॉट पुट एक्स्ट्रा, पहले तो लेंगे नेम, उस उसके बाद उसका वेरिएबल डाल देंगे नेम का। तो यहाँ पे हमने कुछ नहीं किया, पहले तो हमारा ये लाइन इंटेंट की और स्टार्ट एक्टिविटी की पहले से ही थी। अभी हमने इसमें क्या ऐड किया, पुट एक्स्ट्रा। हमें डेटा पुट करना है, इसके लिए हमने पुट एक्स्ट्रा मेथड ली। इसमें हमें की पास करनी होती कि इस नाम से हम इस वेरिएबल को डिस्प्ले एक्टिविटी में एक्सेस करेंगे। जब अब ईमेल डालेंगे तो वो यहाँ पे जो ईमेल हमने पास किया वो वहाँ पे एक्सेस हो जाएगा। यहाँ पे फ़ोन की जो की डाली है, आप कोई भी की डाल सकते हो, लेकिन आपको वही की एक्सेस करते हुए डालनी होगी, नहीं तो आपको एरर शो होगा। तो हमने यहाँ पे पास कर दिए नेम, हमने यहाँ पे क्रिएट कर लिए थे। अब डायरेक्टली ये ये जो लाइन है वो डायरेक्टली भी यहाँ पे डाल सकते हो, लेकिन मैंने आसान करने के लिए आपको दिखाया है। इसके बाद हम अब आते हैं डिस्प्ले एक्टिविटी में और यहाँ पे हमें लेना होगा स्ट्रिंग ईमेल। पहले तो हम इंटेंट ले लेते हैं एक, और उसके बाद लेंगे गेट इंटेंट। ये गेट इंटेंट मेथड जो है वो ये एक्टिविटी ओपन कहाँ से हुई है वहाँ पर जो डेटा पास हुआ था वो गेट इंटेंट में आ जाता है। उसके बाद लेंगे हम string name, name equal to intent. ये जो इंटेंट है अब ये लेंगे हम intent dot get string extra. हमने स्ट्रिंग पास की है यहाँ पे, यहाँ पे ये तीनों जो है वो स्ट्रिंग है। अगर इंटीजर होता तो यहाँ पे हम लेंगे गेट इंट एक्स्ट्रा। जब आप पुट करते हो तो पुट करते हो तो आपको बताने नहीं होता कि स्ट्रिंग है, इंटीजर है वगैरह, वो ले लेता है। लेकिन जब आप गेट करते हो तभी वक्त आपको देना पड़ता है कि कौन सा आइडेंटिफायर है उसका। तो यहाँ पे मैं लेता हूँ गेट स्ट्रिंग एक्स्ट्रा, तो उसमें ले लेता हूँ नेम। अभी आप देख सकते हो ये जो नेम है यही कि मैंने यहाँ पर डाली है तभी वो नेम एक्सेस हो गया। यहाँ पर मैंने कुछ अलग डाल लिया तो ऐप क्रैश भी हो सकता है, तो इसके लिए वही की डालनी होती है आपको। इसके बाद ले लेता हूँ मैं ईमेल का। अभी हमने सिर्फ ले लिया, अभी हमें शो करने, तो उसके लिए मैं डिस्प्ले एक्टिविटी में ये जो टेक्स्ट व्यू है इसको कट निकाल लेता हूँ और यहाँ पे मैं तीन टेक्स्ट व्यू लेता हूँ अलग अलग से आपको एक दिखाने के लिए, नहीं तो वो जो टेक्स्ट व्यू उसमें भी हम कर सकते हैं लेकिन वो बहुत बड़ा हो जाएगा। आपके समझ में आने के लिए मैं ये अलग अलग ले रहा हूँ। पे मैं लेता हूँ text view, wrap content, wrap content, इसको मैं आईडी डाल देता हूँ नेम, नेम टेक्स्ट, इसको मैं टेक्स्ट साइज सिक्सटीन दे देता हूँ। यहाँ पे मैं देता हूँ इसका आईडी ईमेल टेक्स्ट, इसका मैं कम कर लेता हूँ साइज़, नहीं तो वो बहुत बड़ा हो जाएगा। और उसके बाद लेना हमें फ़ोन, मैं लेता हूँ फ़ोन टेक्स्ट।
तो यहाँ पे हमने ले लिया ले लिए नेम टेक्स्ट, ईमेल टेक्स्ट और फ़ोन टेक्स्ट। अभी हमें इसको सेट करना होगा तो name text dot set text method लेंगे हम टेक्स्ट टू इसके लिए। और यहाँ पे हमने जो ये स्ट्रिंग ले ली है नेम की, वो हम यहाँ पे डाल देंगे नेम। उसी तरीके से कंट्रोल डी प्रेस करता हूँ तो वही लाइन ऊपर की नीचे आ जाएगी। यहाँ पे सिर्फ हम चेंज करेंगे ईमेल टेक्स्ट और उसमें देंगे ईमेल। जब तक यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो ग्रे है, ग्रे कलर का है, मतलब ये यूज़ नहीं किया हुआ है, ये नेम यूज़ किया है, इसकी वजह से वहाँ पे वाइट में आ गया। नेम मैंने निकाल लिया तो वो भी ग्रे कलर में हो जाएगा। यहाँ पे यहाँ पे निकाल लेता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो आप नेम जो है वो ग्रे कलर में हो गया, यानी कि फिर सिर्फ इसको इनिशियलाइज किया है, कहीं भी यूज़ नहीं किया। तो आप यहाँ से आइडेंटिफाई कर सकते हो कौन सा वेरिएबल यूज़ हुआ है और कौन सा नहीं। पे ईमेल और नीचे फ़ोन। तो अभी देख सकते हो तीनों के कलर वाइट में हो गए, यानी कि हमने तीनों को नीचे यूज़ किया है। अभी हम डायरेक्टली रन करते हैं एप्लीकेशन को। और सेट टेक्स्ट जो है वो आपको फाइंड व्यू बाय आईडी के बाद में रखना है, यानी कि जब आप इनिशियलाइज करते हो उसके बाद में रखना है, पहले कर दोगे एप्लीकेशन क्रैश हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं रन करता हूँ। एप्लीकेशन क्रैशिंग के भी जो टेक्निक होती है, यानी कि क्रैश से कैसे बचा सकते हैं एप्लीकेशन को, उसके बारे में भी एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो पसंद आ रही हो आपको तो लाइक ज़रूर करके जाना। तो अभी जो है हमारा यहाँ पे अगर मैं सबमिट पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे कुछ नहीं आ रहा, आप देख सकते हो। इसके लिए हम लॉजिक भी लगा सकते हैं कि अगर ये तीनों अगर ब्लैंक होगी कोई भी एक, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो एरर दिखाएगा कि ये ब्लैंक है, तो उसके लिए भी कोडिंग कर सकते हैं। वो आप अपने आप से कर सकते हो, कोई उसमें हार्ड नहीं है। मैंने लॉगिन का शायद बताया, उसमें सब किया हुआ है मैंने उसका, तो उसमें जाकर आप देख देख लीजिए किस तरह से लॉजिक है उसका, तो आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पे मैं डायरेक्टली आता हूँ, यहाँ पे मैं नाम डाल देता हूँ इसको A B C at the rate A B C dot com, और यहाँ पे मैं नंबर डाल देता हूँ और यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर दो। तो यहाँ पे ये जो है हमने इसको एडजस्ट नहीं किया था तो ये ऊपर चला गया, इसको मैं नीचे लेकर आता हूँ, इसको मैं ले लेता हूँ ग्रेविटी।
वापस से रन करता हूँ मैं एप्लीकेशन को। अभी यहाँ पे रन हो गया, मैं एक बार फिर से ट्राई करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे सिर्फ ये दिखा रहा है, यानी कि कुछ तो झोल है इसमें। पे हमने नेम पास किया, name input get text to string. यहाँ पे नेम जो है वो पास शायद नहीं हो रहा है, फिर से दूसरा कुछ ट्राई करके देखते हैं।
Two thousand years later.
तो गाइस बहुत टाइम बाद चेक करने के बाद एक मुझे पता चला कि इसमें इस प्रोजेक्ट में कुछ प्रॉब्लम है, क्योंकि ये जो टेक्स्ट व्यू है ये बाकी ईमेल और फ़ोन के लिए वर्क कर रही थी, लेकिन नेम के लिए नहीं कर रही थी। तो नेम की मैंने निकाल दी, फ़ोन की भी निकाल दी, ईमेल के ही रखी है। और उस ईमेल के ही टेक्स्ट व्यू में मैंने सब जो है वो यहाँ पे कॉन्कैटिनेशन का यूज़ करके तीनों भी एक ही टेक्स्ट व्यू में ऐड किए है। और अभी मैं आपको रन किया है मैंने ऑलरेडी, तो आपको आउटपुट दिखाता हूँ। तो यहाँ पे अभी मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ नाम, यहाँ पे डालता हूँ ईमेल और यहाँ पे एक नंबर डाल देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आउटपुट जो है शो हो रहा है, यानी कि जो प्रॉब्लम थी वो थी टेक्स्ट व्यू में, तो टेक्स्ट व्यू मैंने निकाल दी। और आपके सामने ये जो कोड है अभी इस तरीके से, इसका कोड आप ये जो कोड है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। और वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।